तो सुबह के आठ बच चुगे हैं और सामने आप गेट देख सकते हैं यह है सुरकंडा देवी जी का गेट यहां से स्टार्ट होती है ट्रैक एक डेड़ किलो मेटर की ट्रैक है और इसमें मैक्सिम कहते हैं एक से तेड़ गंटा लग सकता है डिपेंड करता है आपकी नहीं भी आप नवें इंटो बीचेश वाट तिल थाम मेरे एक्स्पीजेंस पाड़ों का सबसे बेस्ट रहा है बेस्ट मॉर्निंग बताते हो पर पॉंच कर आपको बीच मेरास्ते में एक अधी क्लिप बता देंगे जो मिलेगी तो मिलेगी तो मिल रॉक ओन सिया यहां से श्री शुर्कुंडा देवी जी पहुंचते हैं बताते हैं अचको दसका दमी चले हैं और यह व्यू स्टार्ट हो चुका है बहुत से कर यह बन रहा है रोप पे इनके बंदें ट्रैवल नी करना चाहते हैं जो बड़े भूडे हैं उनके दर्शन के लिए यहां से स्टार्ट है अभी मतलब खुला निया बन रहा है वर्क इन प्रोग्रेस है वहां तक तो यह काफी टाइम भी सेव कर देगा उनके चलना मुष्क मतलब दिखकत देता है या बूडे लोग है बस तो अच्छा प्रोजेक्ट है यह काफी अच्छी से काम कर रहे हैं लोग सही चल रहा है बड़ा जनरेटर रखाया हुआ है इस सो गुड़ यार चलो पहुंचते हैं सांस पूल जाती है यार दो मेंटों चलता है चड़ा ही चड़ाई चड़ाई है बट सेल अगुड़ ट्रैक मोर देन उजी यह अब हाई स्टीप चड़ाई शौट कट बता रहे हैं से एक रास्ता वो भी था मगर हमारे साथ आई है बियर फ्राइड बियर ग्रिल्स की जगह यहां से जान चाहती है इस तेंग सो स्टीप अब हम काफी आगे आ चुक है यह देखी जो मने आपको पीछे दिखाया था रोप वे होगा सामने कि यह बहुत ही तकड़ा हो गया यार कि यह आरा ना वी नहां से इतने हुचा इसे अभी वह तो थकान चली जाती जाती है रहां हाद वासे इवब कि यह दो झाल कि यह तो अग्यार की जाती है तो अग्यार को पास्टा प्रॉब झाल को प्रॉब वार रही जाओट वार घ्टेए कि लाइन कि धर से किधर जा रही है कि अधर कि अधर जा रही है कि अधर कर दिये हैं बर्फ जमिय है रास्ते में और आप लोग के लिए आसान करते हैं रास्ते ऐसे भी यह यहां मेहनत करते करते हैं अभी भी सोचो कि आप यहां आ रहे और सब कुछ आसान है नहीं किसी ने अपना टाइम लगाया और मेहनत करी है यहां के लिए जब आसान मुना जै भूलें करते हैं झाल झाल